दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों एग्जिट पोल के नतीजे पर ही मालदीव से आई प्रधानमंत्री मोदी के लिए बधाई। जी हां दोस्तों, देश में लोकसभा चुनाव के लिए मतदान खत्म हो चुके हैं और नतीजे आने अभी बाकी हैं। हालांकि आम चुनाव के एग्जिट पोल के आंकड़े सामने आ चुके हैं, जिसके मुताबिक केंद्र में दोबारा मोदी सरकार बनने के संकेत मिल रहे हैं। लेकिन असल नतीजे आने से पहले पीएम नरेंद्र मोदी को देश और विदेश से बधाई संदेश मिलने शुरू हो गए हैं। इस कार्यक्रम में नरेंद्र मोदी और BJP को मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति बधाई दे चुके हैं। मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति मोहम्मद नसीम ने प्रधानमंत्री मोदी को बधाई दी है और उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि भारतीय चुनाव संपन्न होने के साथ ही नरेंद्र मोदी और BJP को बधाई। मुझे यकीन है कि मालदीव के लोग और सरकार पीएम और भाजपा के नेतृत्व वाली सरकार के साथ निकट सहयोग जारी रखने के लिए राजी होंगे। सात चरणों में हुई इस मतदान प्रक्रिया में कुल 542 सीटों पर वोट डाले गए, जिसकी मतगणना 23 मई को होगी। हालांकि मतगणना से पहले एग्जिट पोल के नतीजे भी सामने आ गए हैं, जिसमें BJP नीत एनडीए की सरकार दोबारा बनने की संभावना जताई जा रही है। आज तक एक्सिस माइंड्स इंडिया के एग्जिट पोल के मुताबिक BJP नीत एनडीए को तीन सौ उनचालीस से तीन सौ पैंसठ सीटें मिल सकती है, जबकि कांग्रेस नीत यूपीए को 77 से लेकर के 108 सीटें मिलने का अनुमान बताया गया है। वहीं सपा बसपा गठबंधन को 10 से लेकर के 16 सीटें मिल सकती है, जबकि अन्य के खाते में 60 से लेकर के 70 सीटें मिलने का अनुमान है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, सर्जिकल स्ट्राइक पर कांग्रेस का दावा झूठा साबित, सेना ने कहा 2016 में हुई थी पहली सर्जिकल स्ट्राइक। जी हां दोस्तों, भारतीय सेना की ओर से एक बार फिर से कहा गया है कि सेना ने पहली बार सर्जिकल स्ट्राइक को सितंबर 2016 में अंजाम दिया था। सेना की ओर से दी गई इस जानकारी से कांग्रेस के दावे पूरी तरीके से फेल हो गए हैं और उसकी पोल खुल गई है। दरअसल कांग्रेस ने दावा किया था कि उसकी सरकार में भी सर्जिकल स्ट्राइक की गई थी। आपको बता दें कि भारतीय सेना GOC in chief northern command lieutenant general Ranbir Singh ने इस मामले पर कहा है कि कुछ दिन पहले डीजीएमओ की ओर से एक आरटीआई के जवाब में कहा गया है कि पहली सर्जिकल स्ट्राइक ने सेना 2016 में पाकिस्तान के खिलाफ अंजाम दिया था। मैं इस मामले को पूरी तरीके से राजनीतिक दलों की ओर से कही जा रही बातों पर बोलूंगा। उन्होंने सरकार की ओर से जवाब दिया, मैंने जो आपसे कहा वो तथ्यों के आधार पर है। जी हां दोस्तों, लेफ्टिनेंट जनरल रणबीर सिंह ने पाकिस्तान के बालाकोट में जैश ए मोहम्मद के आतंकी ठिकानों पर भी एयर स्ट्राइक पर भी जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि आतंकी ठिकानों पर भारतीय वायुसेना की ओर से यह कार्रवाई बड़ी उपलब्धि है।
हमारे विमान दुश्मन के अंदर घुसे और आतंकी के, के लॉन्च पैड को तबाह किया। अगले ही दिन पाकिस्तान ने अपने विमान भेजे, लेकिन उसे मुंहतोड़ जवाब दिया गया था। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, अब ड्राइविंग लाइसेंस और आरसी नहीं रखने होंगे साथ, ऐसा करने पर नहीं कटेगा चालान। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी मोबाइल फ्रेंडली हैं और अपने वाहन के कागजात और ड्राइविंग लाइसेंस आदि अभिलेख डिजी लॉकर में अपलोड किए हैं तो पुलिस आपका चालान नहीं काट सकेगी, बशर्ते आप किसी अन्य नियम के उल्लंघन में पकड़े जाएं। यातायात पुलिस ने डिजी लॉकर के वाहन संबंधी कागजात जांचने पर प्रशिक्षण दिया है। आईटीडी के विशेषज्ञों ने यातायात पुलिसकर्मियों ने बताया है कि यह नियमों के अनुसार वैध है। आईटीडी के सीनियर कंसल्टेंट प्रोग्राम मैनेजमेंट के डायरेक्टर अशोक तोमर ने बताया है कि डिजी लॉकर भारत सरकार की ओर से शुरू की गई सेवा है। इसमें से सरकारी और गैर सरकारी दोनों तरीके के वाहन दस्तावेज रखे जा सकते हैं। मूल प्रति मांगे जाने पर यदि अभिलेख दिया जा सकता है। डिजी लॉकर में अपलोड दस्तावेज आईटीडी एक्ट का नियम संख्या नौ ई के तहत मूल प्रति ही मांगे जाएंगे। एसपी यातायात चंद्र आर्य ने बताया है कि डिजी लॉकर की व्यवस्था पर मंथन अभी चल रहा है। योजना है कि इसे जल्द ही लागू किया जाएगा। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, तेल का बड़ा भंडार खोजने निकला था पाकिस्तान, 700 करोड़ फूकने के बाद मिल गया ठेंगा। जी हां दोस्तों, आर्थिक संकट से जूझ रहे पाकिस्तान को अब अरब से तेल न मिलने पर एक बड़ा झटका लगा है। पाकिस्तान के कराची तट के पास अरब सागर में तेल भंडार और खनिज तेल के बड़े भंडार मिलने का अनुमान था। इस काम के लिए पाकिस्तान के बड़े धूमधाम से खुदाई करनी शुरू कर दी थी, लेकिन जो भी कुएं खोदे गए उसमें से खनिज तेल हासिल नहीं हुआ। पाकिस्तानी मीडिया ने इस खबर की जानकारी दी है कि कंगाली में कगार पर खड़े पाकिस्तान के इस काम को करोड़ों रुपए बर्बाद करने के बाद अब उसे बंद करने का फैसला किया है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान इस साल के शुरू में कहा था कि देश को कराची तट के निकट समुद्री इलाकों में तेल विशाल स्रोत होने का पता चला है। उन्होंने कहा था कि इंशा अल्लाह यह स्रोत इतना बड़ा निकलेगा कि हमें आगे कोई तेल खरीदना नहीं पड़ेगा। लेकिन अब अंग्रेजी अखबार डॉन की एक रिपोर्ट में पेट्रोलियम मामलों पर प्रधानमंत्री के विशेष सहायक नदीम बाबर ने वक्तव्य के हवाले देते हुए कहा है कि केकड़ा एक तेल उत्खनन क्षेत्र में खुदाई में कोई अपेक्षित सफलता हाथ नहीं लगी है। रिपोर्ट में कहा गया है कि इस क्षेत्र में तेल उत्खनन कुएं का परिचालन करने वाली कंपनी के काम बंद करने का फैसला किया गया है। रिपोर्ट के अनुसार 17 बार की कोशिश के बावजूद सफलता नहीं मिली है। इस परियोजना में करीबन 10 करोड़ डॉलर भारतीय रुपए की माने तो करीबन 700 करोड़ रुपए पाकिस्तान की मुद्रा के हिसाब से यदि माने तो 1500 करोड़ रुपए खर्च किए जा चुके हैं। केकड़ा एक के खुदाई का ताजा काम करीबन चार महीने पहले इतालवी कंपनी ईएनआई ने शुरू किया था। इसमें अमेरिका की एबनॉक्स मोली, पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड और oil and gas development company limited में हिस्सेदारी किया था। पाकिस्तान के तेल गैस का पहला कुआं उन्नीस ईस्वी में अमेरिका की एक कंपनी ने खोदा था, जो सूख गया था। ताजा विफलता से पहले 2005 में नीदरलैंड की सेल कंपनी के प्रयास से कुछ भी हासिल नहीं निकला। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, एग्जिट पोल रिजल्ट 2019, उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू बोले 20 साल से गलत साबित हो रहे हैं एग्जिट पोल, ये असली नतीजा नहीं। जी हाँ दोस्तों, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने एग्जिट पोल के बारे में कहा है कि ये वास्तविक परिणाम नहीं है। उपराष्ट्रपति ने कहा है कि एग्जिट पोल वास्तविक परिणाम नहीं होते हैं, हमें समझना चाहिए। 1999 के अधिकतर एग्जिट पोल गलत साबित हुए हैं। नायडू ने गुंटूर के सब चिंतकों को अनौपचारिक बैठक से संबोधित किया। मौजूदा आम चुनाव का संदर्भ देते हुए उन्होंने कहा है कि हर पार्टी अपनी जीत के बारे में आश्वस्त रहती है। उन्होंने कहा है कि मतगणना के दिन यानी 23 मई तक हमें अपने आत्मविश्वास का प्रदर्शन करते रहना चाहिए। हमारा कोई अधिकार नहीं होता, इसीलिए हमें 23 मई तक इंतजार करना होगा। नायडू ने कहा है कि देश और राज्य को एक कुशल नेता और स्थित सरकार की जरूरत होती है, चाहे जो हो। बस इतना ही। उन्होंने कहा है कि समाज के बदलाव और राजनीतिक दलों में बदलाव के साथ नहीं होना चाहिए। आपको बता दें कि एनडीटीवी के एग्जिट पोल ऑफ पोल से मिलकर के पोल्स ऑफ पोल ने बनाया है, जिसमें से एनडीटीवी के पोल ऑफ पोल के अनुसार केंद्र में एक बार फिर से मोदी सरकार की वापसी हो रही है। पोल ऑफ पोल के अनुसार BJP गठबंधन को 300 से अधिक सीटें मिलती दिखाई दे रही है। वहीं यूपीए को 122 और अन्य के खाते में 118 सीटें सिमट रही है। 2019 में लोकसभा चुनाव में BJP 435 सीटों पर चुनाव लड़ी थी और बाकी सीटें उसके सहयोगियों के साथ बटी हुई थी, जबकि कांग्रेस कुल मिलाकर के 420 सीटों पर चुनाव लड़ी थी और BJP की अगुवाई में एनडीए में एक बार फिर 21 पार्टियां उसमें शामिल है। बिहार को उसको नीतीश कुमार की पार्टी जेडीयू के आने से मजबूती मिल गई है और वोट प्रतिशत के हिसाब से उसका पलड़ा भारी है। वहीं यूपीए में एक बार फिर से कांग्रेस की अगुवाई 25 पार्टियां उसमें शामिल है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, एग्जिट पोल इंपैक्ट सेंसेक्स 1100 अंक से ज्यादा उछला, निवेशकों के पास कमाई का बड़ा मौका। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव को लेकर के रविवार को आए एग्जिट पोल के नतीजों के बाद फिर मजबूत सरकार बनने की संभावना से खुश शेयर बाजार में जबरदस्त उछाल देखने को मिला है। बीएसई 300 शेयर वाला प्रमुख इंडेक्स सेंसेक्स फिलहाल 1100 अंक से बढ़कर के उनचालीस हजार के स्तर पर पहुंच गया है। वहीं एनएसई का 50 शेयर वाला इंडेक्स निफ्टी करीबन 300 से उछल करके एक लाख सात हजार उनतीस तक पहुंच गया है। एक्सपर्ट का कहना है कि निफ्टी में यह मार्च 2016 के बाद सबसे बड़ी तेजी है। निफ्टी इंट्राडे मतलब दिन के कारोबार में करीबन तीन साल की बड़ी तेजी देखी जा रही है। कुछ दिन पहले में शेयर बाजार दो से तीन फीसदी तेजी आने की उम्मीद। निवेशकों को शेयर बाजार में अपना पैसा बढ़ा सकते हैं। मार्केट एक्सपर्ट उदयन मुखर्जी का कहना है कि एग्जिट पोल के आंकड़े और मोदी सरकार के फिर से सत्ता में लौटने की उम्मीद से बाजार में तेजी देखने को मिल रही है। चुनाव के नतीजे अगर एग्जिट पोल की तरह आए तो निफ्टी को बारह हजार स्तर पर देखा जा सकेगा। जी हां दोस्तों, उदयन मुखर्जी ने कहा है कि निर्देशकों को अगले कुछ दिनों में बाजार की इस रैली में भागीदारी करनी होगी, वह चुनिंदा सेक्टर पर ध्यान दे। बाजार की इस रैली में फार्मा।
फार्मास्यूटिकल कंपनी आरटीआई सेक्टर भागीदारी नहीं करेंगे। लिहाजा बाजार की एक रैली में क्वालिटी मिड कैप शेयरों के खुलासे निर्देशकों की सलाह देंगे। आरबीआई ब्याज दरों में एक बार फिर से ज्यादा कटौती कर सकता है। आपको बता दें कि अधिकतर पोल में एनडीए की जीत का अनुमान लगाया है। बाजार खुलने के कुछ मिनटों के बाद ही बीएसई पर लिमिटेड कंपनियों के शेयर की रेवेन्यू लगभग एक करोड़ छियालीस लाख अंठावन हजार सात सौ नौ करोड़ रुपए से बढ़कर के एक करोड़ पचास लाख इकतालीस हजार निन्यानवे करोड़ हो गई है। इस लिहाजे से निर्देशकों के कुछ ही मिनटों में तीन दशमलव आठ दो लाख करोड़ रुपए का फायदा हो गया है। दिग्गज विशेषज्ञों के साथ ही आज मिड और स्मॉल मैप शेयरों में तेजी देखने को मिल रही है। बीएसई का मिड मैप इंडेक्स दो दशमलव तीन तीन फीसदी के बढ़कर के लगभग चौदह हजार छह सौ इकतालीस के स्तर पर नजर आ रहा है। वहीं स्मार्ट कैप इंडेक्स दो दशमलव जीरो एक फीसदी के साथ बढ़कर के चौदह हजार एक सौ पैंसठ के स्तर पर कारोबार कर रहा है। तेल और शेयर में बात करें तो इसकी बढ़ोतरी हो रही है।